आज का हमारा निबंध का टॉपिक है महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण की आवश्यकता और प्रस्तावना की भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। स्त्री शक्ति अपनी रचनात्मक एवं सृजनात्मक कौशल क्षमता के रूप में सृष्टि का आधार रही है। मानव समाज ने उसकी इस सृजन क्षमता के समक्ष नतमस्तक होकर उसमें देवत्व का आरोपण करके उसे पूजनीय बनाया, किंतु इसका एक यह निरापद पहलू है कि वास्तविक धरातल पर इसी समाज ने उसे पीड़ा व प्रताड़ना के साथ दलित भी बनाया। स्त्री को कैसा बना दिया गया? दलित भी बना दिया गया, प्रताड़ना भी दी गई। आज दुनिया की इस आबादी को उसका हक तथा सम्मान देने हेतु समाज को प्रतिबद्धता दिखानी होगी और आर्थिक, सामाजिक तथा राजनीतिक दृष्टि से उसे अधिकार देने होंगे। यह सशक्तिकरण का मूल बिंदु होगा। कोई भी समाज अपने आधे हिस्से को उपेक्षित, प्रताड़ित तथा दलित बनाकर अपने संपूर्ण विकास का दावा नहीं कर सकता है। प्रस्तावना में सारगर्भित ढंग से प्रवाहपूर्ण व आकर्षक भाषा शैली में समस्या के सभी पहलुओं की एक झलक हमें देनी है। यहाँ पर देखो, यौन शोषण, तस्करी, देह व्यापार, उपेक्षा, प्रताड़ना और उसकी दलित स्थिति की पृष्ठभूमि में हमें लिखना है। यहाँ पर हम सशक्तिकरण का अर्थ और स्वरूप प्रदान करेंगे। सबसे पहले प्रस्तावना लिखेंगे। उसमें सशक्तिकरण का जो अर्थ और स्वरूप है, इसमें आर्थिक, सामाजिक व राजनीतिक पहलुओं की दृष्टि से क्या स्वरूप होना चाहिए, यह हम तार्किक ढंग से बताने की कोशिश करेंगे। अब सवाल यह है कि महिला सशक्तिकरण की आवश्यकता हमें क्यों हुई, आवश्यकता क्यों है हमें? उसकी दलित स्थिति, मानवीय गरिमा, विकास को गति, समाज के सभी पहलुओं को नए कौशल देने हेतु संविधान, समाज और समसामयिक उदाहरणों सहित हम ये बताने की कोशिश करेंगे कि सशक्तिकरण की जरूरत हमें क्यों है। महिला सशक्तिकरण के राष्ट्रीय स्तर पर किए गए प्रयास और सरकारी प्रयास। सबसे पहले यहाँ देखो आता है स्वास्थ्य। इसमें सबला योजना, इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना, उज्ज्वला योजना, स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता अभियान और आशा बहुओं की नियुक्ति। इसमें लिंग परीक्षण रोकथाम विधेयक भी आता है। आर्थिक और वित्तीय की बात करें तो महिला बैंक की स्थापना, एसएचजी को प्रोत्साहन, कम ब्याज पर ऋण मिल जाए, महानरेगा, नौकरियों में आरक्षण और टैक्स में छूट आदि।
महिलाओं को जो कानूनी सुरक्षा दी गई है उसमें महिला न्यायालय, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, यौन हिंसा रोकथाम विधेयक। शैक्षिक की बात करें तो कस्तूरबा गांधी विद्यालय, बालिका छात्रवृत्ति योजना, कन्या विद्याधन योजना, साइकिल वितरण योजना और फीस माफी योजना, महिला विश्वविद्यालय की स्थापना आदि। यहाँ पर देखो सामाजिक चेतना की बात करें तो जन जागरूकता, सोच का विस्तार, बेटा बेटी एक समान, यानी कि समाज में क्या परिवर्तन होना चाहिए महिलाओं के प्रति। यहाँ पर हम बहुत ही अच्छे तरीके से ग्राफ के तरीके से इस निबंध को समझने की कोशिश कर रहे हैं। लिखने में आपको बहुत आसान बनाने वाला है। अगर आप बड़ी लेवल पर निबंध लिख रहे हैं तो आपके काफ़ी यूज़फुल होगा। उसके बाद देखो राजनीतिक की बात करें तो राजनीतिक में स्थानीय निकायों में 50 प्रतिशत आरक्षण और संसद में महिला आरक्षण विधेयक, राजनीतिक क्रियाकलापों में विभिन्न मंचों से भागीदारी को प्रोत्साहन, महिला ब्रांड एम्बेसडरों की नियुक्ति, नीति निर्माण में भागीदारी और महिला आयोग, राष्ट्रीय आयोग। राष्ट्रीय दो तरह के हैं और राज्य। गैर सरकारी प्रयास में एनजीओ की भूमिका, एसएचजी की स्थापना और महिला संगठनों की स्थापना। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बात करें तो 8 मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है। यूएन वीमेन विंग है, मानवाधिकार संगठनों के द्वारा, एनजीओ एसएचजी के द्वारा तस्करी, यौन शोषण, देह व्यापार को रोकने के लिए विभिन्न राष्ट्रों के द्वारा आपसी सहमति। सवाल उठता है कि महिलाओं के सशक्तिकरण में क्या बाधाएँ आ रही हैं, तो समाज की रूढ़िवादी मानसिकता, कानून के प्रभावी क्रियान्वयन का अभाव, शैक्षिक जागरूकता की कमी है, आर्थिक आत्मनिर्भर नहीं है, वो आर्थिक रूप से स्वतंत्र भी नहीं है, शारीरिक दृष्टि से कमजोर है, भ्रष्टाचार है, महिलाओं के द्वारा ही महिलाओं का शोषण किया जाता है, पुरुषों के अहम पर चोट है कि महिलाएँ सशक्त क्यों नहीं हो पा रही हैं, क्योंकि पुरुषों के अहम पर चोट लगती है अगर उन्हें सशक्त बनाया जाए। महिला सशक्तिकरण के लिए सुझावों की बात करें तो आर्थिक आत्मनिर्भरता, शैक्षिक जागरूकता से उन्हें बना सकते हैं हम सशक्त। घर परिवार के निर्णयों में उचित और सम्मानजनक भागीदारी उन्हें दे करके हम सशक्त बना सकते हैं। कामकाजी प्रशिक्षण, मजबूत मानसिक स्थिति, कानूनी स्थिति, विकास और निर्णय तथा नीति निर्माण प्रक्रिया में उचित भागीदारी।
निष्कर्ष क्या है? आशावादिता के साथ हम निचोड़ के रूप में बता सकते हैं कि ये देखो, यहाँ पर हमने बताया है कि सशक्तिकरण के संदर्भ में यदि हम पीछे रहे तो विश्व की आधी ऊर्जा को समाज में विकास की मुख्य धारा से जोड़ने से वंचित रह जाएँगे। उसके बाद हमने यहाँ देखिए एक ये लाइंस बताई हैं कि यत्र नार्यस्तु पूज्यते तत्र रमन्ते देवता। तो इस लाइन को हम गर्व के साथ सिर उठा करके बता सकते हैं। अगर हमने अपनी महिलाओं का सशक्तिकरण कर लिया, वैश्विक महाशक्ति का दर्जा हासिल यदि हम करना चाहते हैं तो हमें ये वाली पंक्ति पर गौर करना होगा ताकि हम गर्व के साथ सिर उठा करके जीवंत कर सकें किसको? महिला सशक्तिकरण को। और हमारे देश को जो हमारा लक्ष्य है देश की महाशक्ति का, वह पूरा हो सकता है।